हाँ जी, गुड इवनिंग गाइस। चलिए आज हम अपना पावर बीआई स्टार्ट करते हैं। बहुत टाइम से आप लोग वेट कर रहे थे। तो बीआई का इंट्रोडक्शन आई होप आपने देखा होगा, playlist चेक कर लीजिएगा। Power BI make a career in data analytics, उसमें पहला बेसिक लेक्चर ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो अभी हम इस लेक्चर में क्या करने जा रहे हैं कि हम इस लेक्चर में डेटा इंपोर्ट करेंगे। डेटा इंपोर्ट किस तरह से आप पावर बीआई में कर सकते हैं और पावर क्वेरी का कहाँ पे किस तरह से आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ये मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। पावर क्वेरी की अलग सीरीज चल रही है, again power query make a career in data analytics, वो भी आप देखें। पावर बीआई में अक्सर स्टूडेंट इस बात को लेके कंफ्यूज रहते हैं कि बीआई जब हम सीख रहे हैं तो उसमें पावर क्वेरी का क्या रोल है, तो मैं आपको आज वो भी क्लियर करने जा रहा हूँ। पहले आप ये ध्यान रखिए कि अगर कोई भी डेटा में हमें चेंजेस करने हैं, मॉडिफिकेशन करनी है, डेटा क्लीन करना है, वो सारा पावर क्वेरी करेगा। पावर बीआई के पास वो क्षमता नहीं है कि वो डेटा क्लीन करे, वो इस चीज़ के लिए पूरा पावर क्वेरी पे डिपेंडेंट रहता है। वो कहता है भाई पावर क्वेरी मेरे को आप रेडीमेड डेटा दे दो ताकि मैं उस पर डायरेक्ट डैशबोर्ड्स बना सकूं। ये सारे हमारे जो विजुअल्स हैं ये हम सीखेंगे, इसमें बहुत अच्छे अच्छे विजुअल्स हैं और वो हमेशा उसी डेटा पे बनेंगे जो पावर बीआई को चाहिए, यानी कि स्ट्रक्चर्ड तरीके से, स्ट्रक्चर्ड वे में, ये नहीं कि कुछ भी डेटा दे दिया। इसीलिए पावर क्वेरी एक्सेल में भी यूज़ होता है डेटा क्लीनिंग के लिए और पावर बीआई भी उसको यूज़ करता है। दोनों ही पावर क्वेरी सेम है। बीआई में जब आप काम करेंगे तो बीआई के अंदर वो दिखेगा आपको, जो मैं आज दिखाऊंगा, और एक्सेल में आप वो देख सकते हैं सीरीज, आपको पता लग जाएगा। तो देखिए हमारे पास ये एक टेबल व्यू है जिसमें हमारे डेटा आते हैं। मैंने कुछ डेटा ऑलरेडी यहाँ पे रखा हुआ है, लेकिन सबसे पहले हम बताता हूँ मैं आपको कि हम जब first time power BI open करेंगे, फ्री डेस्कटॉप है ये, पावर बीआई डेस्कटॉप है ये, तो इसमें हम डेटा कैसे लेके आएंगे, ठीक है। तो देखिए आप जब होम टैब में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक्सेल वर्कबुक मिल जाता है। अगर आपको एसक्यूएल से एसक्यूएल सर्वर मिल जाता है, एक्सेल वर्कबुक मिल जाता है और एंटर डेटा मिल जाता है, और गेट डेटा में और भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, टेक्स्ट फाइल, वेब, इसमें जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो सब हम करेंगे। सर्वर से भी आपको डेटा लाना है तो आप ला सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए हम लोग सिर्फ एक्सेल वर्कबुक का यूज़ करेंगे, तो आप ये ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे गेट डेटा पे, एक लोकेशन आएगा और आप उस लोकेशन में अपने हिसाब से जो भी आपका फोल्डर है वहाँ से आप डेटा चूज़ कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये सबसे पहले मैंने कोई फाइल चूज़ की अपने पाथ में, ठीक है। ये वही फाइल है जो हम हमने पावर क्वेरी में भी यूज़ की थी। तो ये अब कनेक्शन सेटअप करेगा, ठीक है। तो जब आप इस फाइल में जाएंगे, जब ये इस, इसके साथ कनेक्शन सेट कर लेगा तो आपके सामने जितने भी वहाँ पर टेबल्स हैं वो सभी के सभी आपको यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। आप डेटा देखना चाहते हो तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए और देखिए डेटा भी आपको दिखना शुरू हो जाएगा। ये उस एक्सेल फाइल में हमारे अलग-अलग जो डेटा हैं वो एक्चुअल में हमें यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है। तो जैसे अब यहाँ से हमें ये डेटा लेके आना है, लेट्स से ये वाला डेटा लेके आना है जैन फेब, ठीक है, तो मैं इसको क्लिक कर सकता हूँ। अब आप कहते हो कि नहीं मुझे एक और इसके साथ डेटा लेके आना है, तो आप इसको भी क्लिक कर सकते हैं। मतलब आप जिस जिस ऑप्शन पे चेक मार्क करेंगे वो डेटा आपका एक ही बार में इंपोर्ट हो जाएगा। तो अब जैसे ये कर लिया हमने, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन है लोड, ट्रांसफॉर्म एंड कैंसिल। अगर आप लोड करेंगे तो क्या होगा, सीधा डेटा पावर बीआई में ही दिखेगा आपको। अगर आप ट्रांसफॉर्म करेंगे तो याद है पावर क्वेरी होता है ETL, extract transform and load, तो पावर क्वेरी का विंडो ओपन हो जाएगा। तो लेट्स से मैं इसको पावर क्वेरी में देखना चाहता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने लोड कर दिया तो लोड करने के बाद पावर क्वेरी विंडो क्योंकि नहीं आएगा तो आप फिर पावर क्वेरी में नहीं जा सकते, वो तो आप कभी भी जा सकते हो, वो भी मैं आपको भी दिखा दूंगा। सबसे पहले हम सीधा पावर क्वेरी में चलते हैं, ठीक है। मैंने क्लिक किया ट्रांसफॉर्म डेटा पे, आराम से चलूंगा मैं ताकि जो बिगनर्स हैं उनको बिल्कुल दिक्कत ना हो। तो ट्रांसफॉर्म जब आप डेटा करेंगे, देखिए ये वही हमारा पावर क्वेरी है जो हमने एक्सेल में देखा था। आप देखिए बिल्कुल वही विंडो है, फ़र्क इतना है कि ये एक्चुअल में एक्सेल में ओपन नहीं हुआ है, ये पावर बीआई में ओपन हुआ है, ठीक है। अभी आपको पूरा मैं इसमें दिखाऊंगा। ये देखिए क्लोज एंड अप्लाई, जब आप वहाँ पे, जब हम पावर क्वेरी जो हमने चलाया हुआ उसमें हम एक्सेल का यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे हम क्लोज एंड अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, वो डेटा जो है वो एक्सेल में चला जाता है और एक्सेल की शीट आपको दिखना शुरू हो जाती है, राइट। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा, ये पावर बीआई हमें पावर बीआई में लेके जाएगा, ठीक है। तो अब जो स्टूडेंट्स पावर क्वेरी कर रहे हैं उन उनके लिए ये विंडो बहुत नॉर्मल चीज़ है, उनके लिए सरप्राइज नहीं है। लेकिन जो स्टूडेंट्स बिल्कुल पावर क्वेरी नहीं जानते हैं उनके लिए दिक्कत है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि पावर क्वेरी करना बहुत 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 ज़रूरी है। और मैं यहाँ पे चीज़ें रिपीट नहीं करूँगा, आप पावर क्वेरी को ज़रूर playlist में जाके देख सकते हैं। पावर क्वेरी के तीन चार लेक्चर देख लीजिए, फिर आप बेशक बीआई में आ सकते हैं, ठीक है। ये जो मेन डेटा है ना, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, ये छोड़ दीजिए, ये पहले का डेटा है। पर अभी जो हमने पर्टिकुलरली जो अभी हमने डेटा लिया है, आप देखिए उसमें ये डेटा टिकट टेबल का आ गया, इसका एरर आ रहा है, अभी देख लेते हैं। फिर डेटा, ये डेटा थ्री, ये सारे के सारे डेटा थ्री आ रहा है, लेकिन देखिए डेटा नहीं आ रहा। तो अब क्योंकि ये लाइव रिकॉर्डिंग है, लाइव सेशन है, मैं ये नहीं करूँगा कि मैं कुछ इसमें चीज़ें सही करके फिर आपको दिखाऊं, बिकॉज ऐसी चीज़ों पे तो स्टूडेंट फंसते हैं। अब ये क्या कह रहा है देखिए, preview refresh was cancelled, if you have disabled the downloading data or preview in the background, this is expected, only one preview will be allowed to refresh at a given time. Actual में ये कुछ नहीं है, इसको हम सिंपल एक काम करेंगे, बिकॉज वो प्रीव्यू के लिए बोल रहा है कि रिफ्रेश कैंसिल हो गया होगा, ठीक है। तो आप, हम लोग इसमें सिंपल क्या करेंगे कि हम बेसिकली रिफ्रेश ऑल कर देंगे, ठीक है। रिफ्रेश ऑल, ये देखिए हो गया, बात खत्म होगी, ठीक है। तो और अब आप देखिए ये वाला डेटा भी आ गया, तो रिफ्रेश ऑल करने से क्या होगा, सारे टेबल रिफ्रेश होंगे, ठीक है। और मेन डेटा ये तो मैंने अभी आपको, ये हमारा कोई पुराना डेटा है तो इसको फिलहाल आप भूल जाइए। हमारे तीनों टेबल देखिए पावर क्वेरी में आ गए, ठीक है। अब जब ये डेटा हमारा पावर क्वेरी में आ गया तो, तो हमने कहा था ट्रांसफॉर्म डेटा, तो पावर क्वेरी में इसलिए गया है क्योंकि वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि क्योंकि आपने ट्रांसफॉर्म बोला था तो शायद आपको चेंजेस करना चाहते हैं। अब मैं कोई चेंज फिलहाल तो नहीं करना चाहता, तो मैं सिंपल क्लोज एंड अप्लाई करूंगा इसको यहाँ पे, ठीक है, क्लोज एंड अप्लाई। तो जब आप क्लोज एंड अप्लाई करेंगे तो ये देखिए ये लोड होगा यहाँ पे, और अब आप इस डेटा को बीआई में देख सकते हैं, पावर बीआई में देख सकते हैं, ठीक है। कहाँ देख सकते हैं, आइए वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखिए ये टेबल व्यू है, आप इस पर क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे देखिए ये हमारे कोलैप्स और एक्सपैंड के लिए बटन्स हैं। तो ये देखिए ये हमारे सारे के सारे टेबल्स यहाँ पे अवेलेबल हैं जो भी आपने इंपोर्ट किए। ये देखिए, देख रहे हो आप, ठीक है, सिंपल, कंफर्टेबल हो आप इन चीज़ों से, राइट। तो आपने क्या नोट किया कि अगर एक एक्सेल में मल्टीपल टेबल्स भी हैं तो पावर बीआई से जब हम इंपोर्ट करते हैं, यहाँ से जब होम टैब से जाते हैं तो वो हमें सारे के सारे टेबल्स के नाम दिखाता है। तो यानी हमारे पास ये एक अच्छा ऑप्शन है कि हम एक साथ काफ़ी सारे टेबल्स पावर बीआई में ले जा सकते हैं। अब याद रखिएगा मेरी बात, अगर यही चीज़ मुझे पावर क्वेरी में करनी होती है, अगर आपको याद है फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, वहाँ पे एक एक टेबल को बार बार लेके जाया जाता है, इसमें ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। तो ये हमारे डेटा है, इस डेटा को अब हमें कभी भी यहाँ पे देखना हो तो हम देख सकते हैं, ये इसीलिए यहाँ पे टैब है, ठीक है। ये टैब जो है ये डेटा मॉडलिंग का टैब है, इसमें रिलेशनशिप्स बनते हैं जो कि अभी हमारा सेशन दूर है तो फिलहाल इस इससे हम दूर रहेंगे। तो आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे अपना डेटा आप कभी भी देख सकते हैं। लेकिन अगर मुझे डेटा में प्लस माइनस करना है तो मुझे पावर क्वेरी में जाके ही करना होगा। अब यहाँ पे ये भी समझ लेते हैं कि यहाँ से वापस अगर पावर क्वेरी में जाना हो तो कैसे हम जा सकते हैं, बिकॉज ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे होंगे कि सबसे पहले आप किसी भी टेबल पे हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे देखिए होम टैब में ट्रांसफॉर्म डेटा का ऑप्शन है, तो मैं कहता हूँ मुझे ट्रांसफॉर्म डेटा पे दोबारा ले चलो। पावर क्वेरी का डायरेक्ट नाम नहीं है, ट्रांसफॉर्म डेटा है एज ऑन डेट, ठीक है। ये देखिए आप दोबारा से पावर क्वेरी में आ गए, ठीक है। आई होप क्लियर है। तो मैं इसको फिलहाल क्लोज कर देता हूँ इस पावर क्वेरी के विंडो को, ठीक है। यहाँ से भी आप क्लोज कर सकते हैं, मतलब क्योंकि अब हम डेटा तो क्लोज एंड लोड कर ही चुके हैं, है ना, यहाँ पे डेटा आ चुका है। तो वापस हम देखिए आपने बीआई के विंडो में आके, तो यहाँ पे ना आप जो हमने टेबल इंपोर्ट किए हैं आप उनको यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारे सारे विजुअल्स हैं, ये टाइम टू टाइम ना माइक्रोसॉफ्ट इनको बढ़ाता रहता है, मॉडिफाई करता रहता है, बहुत सारी चीज़ें वो करता ही रहता है हर दो महीने तीन महीने में, ठीक है। तो फंडामेंटल स्ट्रांग होने चाहिए, बाकी सब तो आप कर लोगे, ठीक है। ये आप देखिए नीचे पेज है, पेज वन, एक और नया पेज बनाना तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, है ना, जैसे एक्सेल में होता है। तो लेट्स से अब आ, सबसे पहले हम एक काम करते हैं कि हम ये मेन डेटा लेते हैं। देखिए ये जो हमारा मेन डेटा है, आप यहाँ से देखिए इनको एक्सपैंड कोलैप्स कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि आपको अगर ये सारे मैं खोल के यहाँ पे दे दूँ तो क्या है आपका स्पेस यहाँ पे काफ़ी सारा यूज़ होगा, बिकॉज देखिए लिस्ट लंबी हो जाएगी, है ना। ये इसलिए नहीं है कि आपको अगर स्पेसिफिक टेबल में जाना है तो आप उस टेबल को एक्सपैंड कर सकते हैं। उस टेबल के अंदर आपको सारी फील्ड्स यहाँ पे दिखेंगी। जो भी फील्ड आपकी नंबर है उसके आगे ये सिग्मा साइन होगा। ये एक निशानी है कि ये ये जो हमारी फील्ड है वो एक्चुअल में नंबर है। समझ आ गया? तो हमने क्या किया, अभी तक डेटा बाहर से लेके आए एक्सेल से, जो जो सा टेबल चाहिए था वो हम टेबल सेलेक्ट किया और हमने कहा ट्रांसफॉर्म डेटा। लोड भी आप करेंगे, अगर आप लोड करेंगे ना तो पावर क्वेरी का विंडो नहीं ओपन होगा, सीधा आप यहाँ पे आ जाएंगे, सिंपल, ठीक है। फिर आपने ये देखा कि फिर पावर क्वेरी से बाहर जब हम क्लोज करके आए तो फिर यहाँ से दोबारा अगर हमें जाना है तो हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो ये सारा हमारा पावर क्वेरी का और ये बीआई का जो डेटा व्यू है, ये तो डेटा के ऊपर काम करने के लिए है। अगर रिपोर्ट्स बनानी है तो आप यहाँ से कोई भी अपना विजुअल चूज कर सकते हैं। जैसे देखिए सबसे पहले हम स्टैक बार चार्ट को अगर आप समझना चाहें कि स्टैक बार क्या है, तो आप यहाँ पे जो स्टैक बार है इसको सिंपल क्लिक कीजिए। यहाँ पे आप अगर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने यहाँ पे स्टैक बार जो है वो क्रिएट हो जाएगा। ये ब्लैंक है क्योंकि इसमें डेटा नहीं है। अब इसमें अगर मुझे डेटा डालना है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि मैं स्टैक बार क्यों यूज़ करूँगा, इसका नाम स्टैक बार क्यों है। तो देखिए हम तीन चीज़ें इसमें करेंगे। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि ये तीनों विजुअल्स यहाँ पे ये यहाँ पे रख लेता हूँ। एक है स्टैक कॉलम, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ रख लिया स्टैक कॉलम। आप यहाँ से देखिए इनको आगे पीछे अपने साइज को अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। आपको सबसे पहले इसको सिलेक्ट करना है और ये विंडो आपका आगे पीछे आपको रिसाइज करने में हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद अगला है clustered bar चार्ट। देखिए clustered bar चार्ट, फिर उसके बाद है क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट। तो एक्चुअल में ये सारे के सारे one two three four and five, ठीक है, और ये भी सिक्स, ये सिक्स चार्ट्स जो हैं ये एक ही फैमिली के हैं, अलग-अलग थोड़ा सा तरीका अलग है लेकिन है ये एक जैसी। तो सबसे पहले मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ स्टैक बार और दूसरा स्टैक कॉलम चार्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। आपने ये एक्सेल में भी देखे होंगे, एक्सेल में भी आपको दिखाऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। सबसे पहले ये एक तो क्लियर है कि ये हमारा हॉरिजॉन्टल है, ठीक है, इसीलिए उसका नाम जो है उन्होंने बार चार्ट दिया है। ये हमारा वर्टिकल है, कॉलम्स की तरह जैसे एक्सेल में होता है, तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कॉलम चार्ट, ठीक है। वर्टिकल है, आप देखिए वर्टिकल है। स्टैक इनका नाम क्यों है? स्टैक का मतलब एक्चुअल में अगर आप देखें डिक्शनरी में गाइस, स्टैक का मतलब होता है जैसे आप कह सकते हैं कि एक के ऊपर एक स्टैकिंग करना, ठीक है। जैसे सपोज मैंने कहा कि एक बढ़िया सा जूस बनाओ, सब कुछ इसमें स्टैक कर दो, सॉल्ट स्टैक कर दो, शुगर स्टैक कर दो, नींबू स्टैक कर दो, मतलब बेसिकली एक के ऊपर एक चीज डाल दो और फिर उसका एक बढ़िया सा मुझे नींबू जूस बना के दे दो, आप समझ रहे हो, ठीक है, स्टैकिंग। तो अभी होगा क्या कि जब ये विजुअल बनेगा तो आप देखोगे कि इसमें क्या होता है कि एक के ऊपर एक चीजें आना शुरू हो जाती है, इसलिए इसको स्टैकिंग कहा जाता है, ठीक है। सबसे पहले आप अपने डेटा से फेमिलियर हो जाओ, ठीक है। ये हमारा जो डेटा है मेन डेटा, इसमें बेसिकली हमने क्या किया हुआ है, ये डेटा डेट वाइज हमारी कैटेगरीज हैं कुछ। ये टॉय शॉप का डेटा है जिसमें मैन्युफैक्चरर्स है। देखिए सपोज हम लोग मालिक हैं, ठीक है, हमारा अलग-अलग जगह पे पूरे दिल्ली में, पूरे गुड़गांव में, पूरे इंडिया में, कुछ भी आप कह लें, हमारे शॉप्स हैं, ठीक है। उन हम किस मैन्युफैक्चर से सामान लेते हैं वो बेसिकली सारे ये वाले हैं, ठीक है। किड जोन, जैसे आपने देखा यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, इन्फेंट, प्ले, शॉप किड, ये सारे हमारे मैन्युफैक्चर हैं जो हमें प्रोडक्ट देते हैं। और उस प्रोडक्ट की कैटेगरीज हैं, जैसे एनिमल हो गया, क्लोथ हो गया, टॉयज़ हो गया, व्हीलर हो गया, है ना। तो अगर एक्सेसरी में जाऊंगा तो म-, मुझे एक्सेसरी में क्या है कि उसी के हिसाब से आइटम्स मिलेंगे। देखिए ये सारे बच्चों के टॉयज़ हैं, baby elephant, belt, bicycle, blade, ठीक है। तो हर एक की कैटेगरी दी हुई है कि वो एनिमल कैटेगरी में है या किस में है, ठीक है। ये तो सिर्फ नॉर्मल एक जंक डेटा है, डमी डेटा है। कितने आइटम हमने सेल किए, कितने उसमें डैमेज थे और कितना हमें रेवेन्यू आया। फॉर एग्जांपल, अ, अगर मैंने चार आइटम एक जनवरी को सेल किए तो ये वेस्ट जोन से सेल हुआ है रैबिट डांसिंग, और एक पीस लेट्स से डैमेज में निकला है ना, मे भी वापस आ गया आपके पास। और फिर रेवेन्यू, ठीक है, रेवेन्यू मतलब कि कितने में हमने बेचा, तो चार आइटम बेचे और 61 रेवेन्यू में बेचे, यानी कि 4 मल्टीप्लाई बाय 61 जो भी आपका बनता है 240 समथिंग, ठीक है, वो एक्चुअली मतलब 200 प्लस जो भी बनता है वो आपका टोटल रेवेन्यू हो गया एक तरीके से। सिंपल डेटा है, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करना चाहता हूँ, हम एक काम करते हैं, हम सिंपल ये देखना चाहते हैं कि किस कैटेगरी में कितने हमारे पास आइटम जो है, टॉयज जो है वो सेल हुई है, ठीक है, किस कैटेगरी में कितने आइटम्स की सेल हुई है, ठीक है। अब इसके लिए आप कभी नोट्स बनाना चाहें तो आप इंसर्ट में जाइए और ये टेक्स्ट बॉक्स भी आप यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है। ये टेक्स्ट बॉक्स देखिए यहाँ पे आ गया। ये जैसे यहाँ पे आया तो मैं यहाँ पे ये लिख लेता हूँ कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन है, हम we want to see category wise, category wise items sale, item sold, ठीक है, मतलब जो टॉयज की सेल हुई है, ये हमारा इस तरह से पहला क्वेश्चन है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और इसको बोल्ड कर देता हूँ और थोड़ा सा इसको फॉन्ट बढ़ा देता हूँ ताकि आपको दिखे, ठीक है। आई होप अब आपको बिल्कुल सही दिख रहा होगा। तो ये हमारा बेसिकली क्वेश्चन हो गया, ठीक है। आप चाहें तो इसको दोबारा से रिसाइज भी कर सकते हैं, ठीक है, वो आपकी मर्जी है। जैसे मैं इसको रिसाइज कर लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है, इसका बॉर्डर वगैरह भी दे सकते हैं, वो बाद में बात करेंगे। तो अब आपने ये डिसाइड किया कि मुझे कैटेगरी वाइज इस तरह से रखना है ग्राफ, ठीक है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने मेन डेटा में जाएंगे। मेन डेटा में जो कैटेगरी है, आप एक चीज़ देखिए, ये जो विजुअल्स हैं जो आपने सेलेक्ट किया था, इसके नीचे Y axis, X axis, legends वगैरह ये सारी ऑप्शंस आपको मिलती हैं। क्योंकि अगर आप एक्सेल भी ओपन करेंगे, सपोज आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये देखिए, अगर आप एक्सेल भी जब ओपन करेंगे, जैसे कोई अगर आप सपोज ये डेटा है हमारा, ठीक है, एक डेटा है लेट्स से नेम और मार्क्स फॉर एग्जांपल, ठीक है। अगर मैं इस पे, इस पे कोई चार्ट बनाता हूँ, ये ठीक है, इंसर्ट चार्ट, ठीक है, चार्ट बनाता हूँ। लेट्स से मैं कोई चार्ट बनाता हूँ, सपोज यही वाला चार्ट बनाता हूँ फॉर एग्जांपल। ये देखिए एक्सेल में इमीडिएटली बन गया ये चार्ट, ठीक है। ये एक्स एक्सिस है, ये, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, यही होता है, राइट। तो जिनको चार्ट्स आते हैं एक्सेल के, उसके लिए बीआई तो बहुत आसान है। तो वही कंसेप्ट हमारा बीआई में चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब भी आप डेटा पे क्लिक करेंगे उसके अंदर की फील्ड्स आपको दिखेंगे। अब आपको ये देखना होता है कि किस चीज़ को आपने वाई एक्सिस में डालना है, किसको आपने एक्स एक्सिस में डालना है। एक बात का ध्यान रहे, ये वाई एक्सिस एक्स एक्सिस ये चार्ट टू चार्ट चेंज हो सकती हैं ऑप्शंस, बिकॉज हर चार्ट एक कहानी बताने के लिए नहीं है, कहानियां अलग-अलग हो सकती हैं। कहानी क्या, डेटा, डेटा से कहानी जब तक नहीं निकल के सामने आएगी आप बीआई में चैंपियन नहीं बनेंगे, बीआई में आप छाएंगे नहीं। तो अगर आपको बीआई में छा जाना है तो आप अच्छे अच्छे कलर कॉम्बिनेशन चूज कीजिए, फॉर्मेटिंग कीजिए, जो मर्जी कीजिए, वो ठीक है, वो तो कोई भी कर सकता है। डेटा स्टोरी निकल के सामने आना चाहिए, यूजर को देखते पता लगना चाहिए भैया डेटा क्या बोल रहा है, ठीक है। तो अब देखिए मैं वाई एक्सिस में जो करने जा रहा हूँ, लेट्स से मैं नया नया हूँ, मैं देखना चाहता हूँ, है ना, तो ठीक है, हम यहाँ पे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे जैसे आप पिवट्स में करते हैं। कैटेगरी आपने डाल दिया, अब कैटेगरी जब तक उस कैटेगरी के अगेंस्ट कुछ दिखेगा नहीं आपको यहाँ पे कुछ नहीं दिखेगा। ये कैटेगरी हालांकि यहाँ पे आ गया है वाई एक्सिस में, ठीक है। सो अब मुझे आइटम सोल्ड चाहिए, आइटम सोल्ड, आइटम सोल्ड मैं सीधा यहाँ जाके एक्स एक्सिस में डालूंगा ताकि हॉरिजॉन्टल मुझे वो दिखना शुरू हो जाए। शानदार, देखिए कितना इजी है, ये आपका पूरा ग्राफ तैयार हो गया, ठीक है। अब लेजेंड ऑप्शन भी है, स्मॉल मल्टीपल्स भी हैं, इनको भी हम कवर करते हैं, ठीक है। अब देखिए ये सारी कैटेगरी जो है ये मेरी यहाँ पे बन के आ गई और आप देख सकते हैं कि कैटेगरी के साथ साथ यहाँ पे नीचे एक टाइटल आ रखा है और ये एक्सेल के चार्ट्स में भी आता है। तो ये चार्ट्स, ये टाइटल्स वगैरह सारे अगर हमें नहीं चाहिए तो हम रिमूव भी कर सकते हैं। तो अब आप अगर यहाँ पे ध्यान से नोट करें तो देखिए उसने बड़े अच्छे तरीके से आपको पूरा सेल का हिसाब किताब बता दिया। अननोन भी है, अननोन जो भी हो, होगा मतलब उसको कैटेगरी शायद नहीं मिली होगी, वो भी हम अभी चेक कर लेंगे। लेकिन अगर आप देखें तो सेल वाइज एनिमल्स जो है हमारी कैटेगरी वो सबसे ज़्यादा सेल दे रही है। और आप देख सकते हैं जब मैं हावर करता हूँ तो ये नंबर 8241 और ये 7921 ये सब अपने आप आपको दिख जाता है। ये आपको एक्सेल के चार्ट्स में भी दिखता है। जब आप यहाँ पे हावर करते हैं तो ये देखिए यहाँ, यहाँ पे थोड़ा सा इतना अच्छा नहीं दिखता है जितना फील गुड फैक्टर नहीं है, क्योंकि ये एक्सेल है, राइट। लेकिन बीआई में है जो है वो बिल्कुल अलग कंसेप्ट है। बीआई में आपको ये बहुत अच्छे तरीके से दिखता है, आपने देखा, राइट। तो चलिए हम लोग वापस अपने बीआई में चलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हॉरिजॉन्टल एक चार्ट बन गया।
ठीक है। अच्छा, अब इसके साथ साथ, इसके साथ साथ हम यहाँ पे जो हमारा ये जो चार्ट है, ठीक है, ये चार्ट देखिए, ये मुझे इसको ये स्टैक, ये बार चार्ट है, मुझे इसको कॉलम चार्ट करना है, स्टैक रखना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये ऑटोमेटिकली कॉलम हो जाएगा। अगर बाई चांस आपका विजुअल चेंज हो गया, आपको इसको डिलीट करने की जरूरत नहीं है, आप इसको सिलेक्ट करें और फिर यहाँ क्लिक करें, पर पहले सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे सपोज आपने, आपकी सिलेक्शन यहाँ है, अभी कोई भी विजुअल सिलेक्ट नहीं है, राइट। अगर मैं अब यहाँ पे जाके सपोज ये यहाँ पे क्लिक करता हूँ फॉर एग्जाम्पल, ये देखिए, तो क्या होगा, एक नया विजुअल क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ, सिलेक्ट कीजिए, डिलीट प्रेस कर दीजिए। आपको पहले इसको सिलेक्ट करना है और फिर आपको उस विजुअल पे क्लिक करना है, तो ही वो विजुअल चेंज होगा, ठीक है। नया बनाना तो नया बना सकते हैं। अब यही चीज़ मैं यहाँ पे कैटेगरी देखिए, हम फिर वही काम कर रहे हैं, कैटेगरी और वाई एक्सिस में मैं डाल रहा हूँ आइकन्स। आपको समझ आ गया दोनों व्यू में डिफरेंस क्या है, ठीक है। अब देखिएगा इस दो चीज़ें होती हैं, एक तो सिंपल व्यू है कि आपको कौन सा व्यू पसंद आ रहा है, लेकिन व्यू से ज़्यादा एक और चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आप जब डैशबोर्ड बना रहे हैं तो उसमें कौन से विजुअल को सही तरीके से लगाने से सही ज़्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन जा रही है, तो उस पर भी हमने बात करनी है, ठीक है। ये अभी ऐसा हो सकता है आने वाले सेशंस में जब मैं आपको बताऊंगा कि हमें विजुअली ये चाहिए होगा, उसके रीजंस होंगे, क्या रीजंस होंगे बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए ये है कि हम दोनों का व्यू देख सकते हैं। यहाँ पे एक्स एक्सिस यहाँ पे आ गया, ठीक है, और वाई एक्सिस में ये नंबर्स आ गए। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक्स एक्सिस में, यहाँ पे इसकी एक्स एक्सिस में क्या हुआ कि यहाँ पे नंबर्स चल रहे हैं, जीरो जीरो के मतलब ये थाउजेंड्स में चल रहा है, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए ये हमारे दो विजुअल्स तैयार हो गए और दोनों का हिसाब किताब आप देख सकते हैं, मतलब आपको कौन सा व्यू चाहिए, ठीक है। पहली बात ये होगी, ठीक है। अच्छा, अब देखिए ये हमने जो विजुअल बनाया है इसमें ये चार्ट का टाइटल है, आप इसे चार्ट बोलें या विजुअल बोलें, जो भी बोलें, ये ये आपके एक्स वाई एक्सिस टाइटल है, ये एक्सिस एक्स एक्सिस टाइटल है, ये सब हम चेंज कर सकते हैं, इनकी फॉर्मेटिंग हम कर सकते हैं इजीली, ठीक है। उसके लिए हमें यहाँ पे फॉर्मेट सेक्शन में जाना होगा, लेकिन उससे पहले वो तो कोई भी कर लेगा, एक बार मैं आपको बताऊंगा समझ आ जाएगा। लेकिन उससे पहले देखिए हमें क्या करना है, अब आगे जाके और चीज़ों को डिस्कस करना है। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि ये जो आ, मेरा कैटेगरी है, मैं इसको थोड़ा सा नीचे ड्रैग कर देता हूँ, ठीक है, ताकि स्पेस बने, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके यहाँ से आप इसको आगे पीछे घुमा सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया, ठीक है, दोनों के लिए सेम ही क्वेश्चन है। अब देखिए, अब आपको ये समझना है कि जो हमारा ये विजुअल है, वापस यहाँ पे क्लिक करें अगर आपको वो यहाँ पे विंडो नहीं दिख रहा है क्योंकि आप फॉर्मेट पे आ गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हो सकती हैं। तो वापस अपने इस वाले विजुअल में आए, add, add data to your visual, तो आपको यहाँ दिख जाएगा। अब देखिए लेजेंड है, अब लेजेंड क्या है, अब आप ध्यान से समझें इस बात को। देखिए लेजेंड्स बेसिकली क्या होगा कि ये जो कैटेगरीज हैं आपकी, एनिमल, टॉयज, व्हीलर, राइट। आपको याद होगा कि हम जब अपने डेटा में गए थे तो वहाँ पे जोन थे, east zone, west zone, north zone, है ना। अब बाई चांस मैं क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दूं, अगर आपको मैं आपको ये बोलूं कि यार आप मुझे ना जोन वाइज कैटेगरीज बताओ कि जोन वाइज कैटेगरीज की क्या परफॉर्मेंस है, यानी हर जोन में, हर जोन में ये सारी की सारी कैटेगरीज किस तरह से काम कर रही हैं। यानी ईस्ट में ये सारी की सारी कैटेगरीज एक के ऊपर एक मुझे दिख जाए, वेस्ट में दिख जाए, तो यहाँ पे आप उस लेजेंड को यूज कर सकते हैं, समझे आप। लेजेंड को यूज करने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं जोन को सीधा उठा के लेजेंड में डाल दूंगा और आप देखेंगे कि इसका जो विजुअल है वो पूरा का पूरा चेंज हो गया। और अब आपको समझ आएगा कि इसको स्टैक क्यों कहते हैं। अभी तक तो स्टैकिंग डिस्कस ही नहीं हुआ था। ये है स्टैक, देखिए एक के ऊपर एक, इस तरह से चीजें बनती जाएंगी। आप समझ रहे हैं बात को, ठीक है। अब देखिए हुआ क्या, ध्यान से समझिएगा आप। अभी तक जो हमने किया है उसमें क्या किया है कि जोन जो है वो हर कैटेगरी के अंदर चला गया। यानी यहाँ पे देखिए ये है जोन ईस्ट, ईस्ट में हमारा टोटल सेल हुआ है 2000 समथिंग, उसके बाद है साउथ 1605, सबका सेल आ रहा है और सभी के सभी में ऑब्वियसली सभी के सभी में जोन्स तो होंगे ही, है ना। तो एनए भी है, तो सारे के सारे जिसमें एनए का सेल होगा वो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। कलर कॉम्बिनेशन आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन पावर बीआई अपने हिसाब से आपको दे देता है, तो अभी फिलहाल हम इसके साथ ही रहेंगे, ठीक है। अब देखिए मेरा क्वेश्चन जो था वो क्वेश्चन अलग था। मेरा क्वेश्चन ये था कि मुझे जोन वाइज आप कैटेगरीज की स्टैकिंग करके दो। ये भी अपने आप में एक अच्छा एनालिसिस आपको दे सकता है कि किस कैटेगरी में कौन सा जोन कैसे परफॉर्म कर रहा है। अब जैसे अगर मैं इसको देखूं तो इसमें मैं देखूंगा अरे भाई इसमें तो दो ही जोन आ रहे हैं और एक ही जोन का बोलबाला है, वो है ईस्ट। ये दूसरा जो है इसकी तो सेल ही बहुत कम है 480, और ये है 2000। ये क्या इशू है भाई? और, और बाकी जोन तो, बाकी जोन से डेटा ही नहीं आ रहा है, सेल ही नहीं हो रही। तो पकड़ो इन जोन्स वालों को और पूछो भैया क्या हो रहा है वहां पे, है सप्लाई नहीं आ रही तुमको, है या तुम मार्केटिंग ढंग से नहीं कर रहे, क्या हो रहा है, समझ रहे हो? इस तरह से डेटा स्टोरी बनती है, ठीक है। ऑफ कोर्स हम नोट्स भी बनाएंगे, बहुत कुछ करेंगे इसमें ताकि यूजर को देखते हुए पता लगे, ठीक है। लेकिन मेरा जो क्वेश्चन था ना आपसे वो ये था कि यार मुझे ये यहाँ पे चाहिए, ठीक है। तो देखिए ऐसे केस में आप क्या करेंगे, ये मैं इसको थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करता हूँ, ठीक है, ये जैसे नीचे आ गया। देखिए आप जो चीज़ लेजेंड में डालेंगे ना वो एक्चुअल में इस तरह से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे यहाँ जोन चाहिए, मुझे यहाँ जोन चाहिए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो जोन है ना इसको उठा के मैं यहाँ डाल दूंगा और कैटेगरी को उठा के मैं लेजेंड में डाल दूंगा, ठीक है, मैं यहाँ पे डाल दूंगा। अब देखिए एग्जैक्टली मुझे यही रिपोर्ट चाहिए था।
ठीक है। मैं इसको अलग विजुअल बना के नहीं दिखा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि भाई ड्रैग एंड ड्रॉप ही करना है। जब आप ये फाइल डाउनलोड करोगे आप प्रैक्टिस कर लेना, आपको कोई फॉर्मूले थोड़ी बनाने हैं कि हाँ मैंने एक फॉर्मूला बना दिया और फिर उसी फॉर्मूले को चेंज करके दूसरा बना दिया, फिर आप तो परेशान हो जाओगे ना यार सर पुराना फॉर्मूला तो गया। ये तो विजुअल्स हैं, इसको आगे पीछे करके खुद प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। सम ऑफ आइटम सोल्ड है वो मैंने एक्स एक्सिस में ही रखा है, ये वाला, ठीक है, क्योंकि ये तो मुझे इसी तरीके से चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो अब आप देखिए कि अब सारे एक्सेसरीज के जो है कंट्रीब्यूशन स्टैक होने लगे, एक के ऊपर एक आने लगे, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर कट हमें दिख जाता है कि भी कौन सा कैसा काम कर रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्लोथ्स ने बहुत बढ़िया काम किया है, देखिए, है ना, ऊपर से यहाँ से ये कलर्स आप देख सकते हैं, ठीक है। आपको आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है कि जो हमने वर्टिकल वाला कॉलम वाला व्यू लिया है उसका भी नाम यही है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो हम विजुअल यूज कर रहे हैं उसका क्या नाम है, ठीक है। अब आप चाहें तो इसकी कॉपी भी बना सकते हैं, ठीक है। इसको, आ, इसको मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं कहता हूँ कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ठीक है, और मैं इसको उठा के यहाँ पे ले जाता हूँ, वही सिंपल, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा विजुअल है उसका क्या नाम था, वो स्टैक तो है बट उसका नाम है कॉलम। मैंने आपको बताया कॉलम से मतलब वर्टिकल, एक्सेल के कॉलम्स आपने देखे हैं ना कैसे चलते हैं वर्टिकल, तो इस तरह से आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगी। अब आपको ये समझना है कि भाई इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है। हम लोग अब इस चार्ट में चलते हैं और मैं एग्जैक्टली वही चीज़ करने वाला हूँ। क्या मैं जोन को उठा के यहाँ पे डाल रहा हूँ और कैटेगरी को उठा के यहाँ पे डाल रहा हूँ ताकि व्यू सेम रहे, मतलब ऑप्शन सेम रहे, ठीक है। लेजेंड में मैंने डाल दिया, कहानी सारी की सारी आपके सामने दिख रही है। अब क्या दिख रही है, क्या नोट आप कर रहे हो, देखो गाइस, ये वर्टिकल आपको सारे कंपोनेंट्स दिखा रहा है, ये हॉरिजॉन्टल आपको सारे कैटेगरीज दिखा रहा है, ठीक है। अब आप इस केस में आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी पसंद कौन सी है, आपको किस तरह से दिखाना है, आपको बार दिखाना है या आपको कॉलम दिखाना है, आप दोनों दिखा सकते हैं। लेकिन मेन जो चीज़ आपको समझनी है वो ये समझनी है कि ये दिस इज कॉल्ड स्टैकिंग, एक के ऊपर एक, ठीक है। ऐसे भी चार्ट होंगे जो स्टैक नहीं है इसी फैमिली के, तो वो क्या करेंगे, वो एक्चुअल में एक के ऊपर नहीं देंगे, वो इसके आगे एक और अलग से एक विंडो बना देंगे, मतलब इन सभी को अलग-अलग <laughs> बार बना के दिखाएंगे। वो भी मैं अभी कवर कर रहा हूँ, डोंट वरी, बट आपको समझ आ गया, ठीक है। तो यानी जिसका जितना ज़्यादा एरिया है वो उतना बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, इससे हमें ये चीज़ क्लियर हो जाती है, ठीक है। और आपको ना इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे 507 है, ये जो 507 है और ये जो ऊपर है 2130, ये 2130 ये यही वाला पोर्शन है, सिर्फ यही वाला, मतलब वो यहाँ से दोबारा से रिकाउंटिंग कर रहा है, उसका इसके साथ कोई लेना देना नहीं, ठीक है। तो 2130 जो है वो उसका अपना परफॉर्मेंस है, इतनी सेल हुई है मतलब, ठीक है, इस तरीके से। अब हम लोग क्या करते हैं, ये हमारा फर्स्ट पेज था, मैं इसी पेज को आगे लेके जाऊंगा और मैं कहूँगा डुप्लीकेट कर दो, ठीक है। ये हो गया डुप्लीकेट पेज, ठीक है, और इसका फिर हम पेज टू कर देते हैं। अब देखिए, ठीक है, पेज टू कर देते हैं। अब मैं फिलहाल के लिए ये डिलीट कर रहा हूँ, रिमूव एंड रिमूव, ठीक है। अब देखिए ये जो हमने स्टैक वाले बना लिए हैं, अब इनकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप देख चुके हो। अब हम क्या करने वाले हैं, अब आप एग्जैक्टली अब ब्लैंक जगह क्लिक करो और अब हम ये वाला clustered bar चार्ट और CLUSTERED COLUMN CHART पिक करने जा रहे हैं। रिमेंबर ये CLUSTERED है, इसमें स्टैक वर्ड नहीं आ रहा है, यानी ये एक के ऊपर एक नहीं जाएंगे। क्लिक कीजिए, ये मैंने यहाँ क्लिक किया। अब फटाफट से इसी का डेटा, ये देखिए वाई एक्सिस एक्स एक्सिस इसमें सारा आ गया है। मैं फिर वही काम करूंगा, मैं यहाँ पे डालूंगा जोन, फिर मैं यहाँ पे क्या डालूंगा कैटेगरी, ठीक है, लेजेंड में, ठीक है। लेजेंड इसलिए होता है वो उसी के अंदर आपको बाइफिकेशन दे देता है, डिवाइड करके दिखा देता है, ठीक है। अगर आपको यूज करना है तो आप करेंगे, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं। और मैं एक्स एक्सिस में डाल देता हूँ आइटम सोल्ड। ये देखिए आपको अब काफी हद तक क्लियर जो है पिक्चर होगी। ये देखिए ये हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ चलते हैं। अब मैं ये कहता हूँ कि मुझे बार ग्राफ नहीं चाहिए, मुझे कॉलम चाहिए, लेकिन इसका नाम CLUSTERED रखा गया है। क्यों रखा गया है वो देखिए आप समझिए। अब हम फिर एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे जोन डालता हूँ और मैं यहाँ पे डालता हूँ कैटेगरी और मैं यहाँ पे डालता हूँ आइटम सोल्ड न्यूमेरिक, ठीक है। अब आपको क्लियर होगा कि इस, इस पर्टिकुलर चार्ट में और इन दोनों चार्ट्स में क्या डिफरेंस है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है आपको जो समझनी है, ये बार है, ये भी बार है, ठीक है ना, लेकिन ये स्टैक है और ये विदाउट स्टैक है, ये CLUSTERED है। होता क्या है कि इसमें मैंने आपको बताया था कि वो सारे अलग-अलग ग्रिड बना दे। देखिए ना आप, ये एक के ऊपर एक है, इसमें ईस्ट में वही सारी चीजें हैं, वही सारी कैटेगरीज हैं, लेकिन सारे के सारे टैब्स अलग हैं। फिर आप वेस्ट में आ गए, फिर आप नॉर्थ में आ गए, सेम चीज यहाँ पे है। ये देखिए ईस्ट के अंदर जितने भी आपकी कैटेगरीज हैं सब अलग दिखेंगे, ठीक है, सब अलग दिखेंगे। तो अब आपको ये देखना होता है कि आपको कौन सा विजुअल चाहिए। देखिए एक बात समझिए, अगर सपोज जैसे ये देखिए इसमें आपको दिख रहा होगा कि क्योंकि इतनी सारी कैटेगरीज हैं तो ये जो ग्राफ है ना इसमें व्यू वो बन नहीं रहा है जो इसमें बन रहा है। दोनों आप देखिए सेम ही स्पेस ले रहे हैं, राइट। मतलब मुझे इसको और खींचना पड़ेगा तभी मेरे यूजर को इसको देखने में थोड़ा सा आनंद आएगा। तो अगर मेरे पास, अगर मेरे पास स्पेस का इशू है क्योंकि मुझे और भी डैशबोर्ड्स बनाने हैं, तो मैं बहुत चतुरा-, चतुराई से इस चीज़ को इंटेलिजेंटली इस ग्राफ को यूज़ कर सकता हूँ, इस विजुअल को। क्यों? क्योंकि भाई इंफॉर्मेशन तो इसमें भी वही जा रही है, राइट। ये स्टैक है लेकिन, और यही चीज़ यहाँ पे है। इसमें ये जो ग्राफ है अभी तो अच्छा दिख रहा है, बाई चांस आपके पास इसमें दो तीन आइटम्स और डाल दूं मैं, जैसे ईस्ट नॉर्थ साउथ डाल दूं, ईस्ट वेस्ट डाल दूं, या जो भी है, zone one, zone two, zone three, zone four, you know, अगर ऐसे मेरे पास सात आठ जोन है तो आपको नेचुरली इसकी विड्थ बढ़ानी पड़ेगी, बिकॉज ये हर टैब को, हर कैटेगरी को जोन में अलग-अलग दिखा रहा है।
आप कहते हो मेरे पास इतनी जगह नहीं है, लेट्स से, ठीक है, और भी आप पेज में बना सकते हो विजुअल्स, वो ठीक है, लेकिन फिर आप ये भी यूज, ये इस तरीके से भी यूज कर सकते हो, बिकॉज इसमें स्टैकिंग में एक एक ही विंडो, एक ही वर्टिकल जो हमारी बार है उसमें सारे दिख रहे हैं। इसमें क्या होता है, जो स्टैक नहीं है, जो CLUSTERED है, वो इसका अलग बार बना देता है, इसका अलग, इसका अलग, इसका अलग, एंड सो ऑन, ठीक है ना। तो हमें वाइजली ये चीज़ों को यूज करना है, वाइजली इन चीज़ों को यूज करना है कि हमें कौन सी चीज़ कहाँ चाहिए, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें पता होंगी तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अब आपको स्टैकिंग का समझ आ गया। तो बेसिकली स्टैकिंग में उन्होंने हमें एक हॉरिजॉन्टल बार जिसको कह रहे हैं वो दे दिया और एक वर्टिकल दे दिया, ठीक है, जिसको कॉलम नाम दे दिया। और दूसरा उन्होंने नॉन स्टैक नाम नहीं दिया, स्टैकिंग का उल्टा उन्होंने ये दे दिया clustered, clustered bar, stack bar, और ये क्या है, CLUSTERED कॉलम, क्योंकि वर्टिकल है ना, ये भी वर्टिकल है, आप इस तरह से समझो, ठीक है। ये CLUSTERED कॉलम है और ये है stacked कॉलम। तो फिलहाल हमने ये चार जो चीजें हैं ये कवर कर ली। उसके बाद ये भी है, ये स्टैक बार 100% है, ये परसेंटेज में डेटा दिखाएगा। अभी आप देखो 0, 5000, 10,000, यहाँ पे देखो 0, 5K यानी 5000, यहाँ पे कहीं भी परसेंटेज नहीं है। वो जो परसेंटेज वाले हैं ना, वो सिर्फ ये काम करते हैं कि वो परसेंटेज में डेटा शो कर देते हैं, ठीक है, बस यही डिफरेंस होता है। तो अगर आपको परसेंटेज वाइज चलना है तो आप वो भी कर सकते हैं। अब जैसे देखिए, सपोज इसको मैं यहाँ पे बनाता हूँ, इसमें ज़्यादा कुछ समझने वाला है नहीं, इसको हम यहाँ पे ये देखिए, ये मैंने बनाया, ठीक है, ये 100% स्टैक है, आप हावर करोगे आपको दिख जाएगा। मैं फिर वही काम करता हूँ, लेजेंड में कैटेगरी डालता हूँ, आइटम सोल्ड जो मुझे प्लस माइनस करना है एक्स एक्सिस में डालता हूँ और जोन को यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है। आपको कहानी समझ आ जाएगी। देखिए 0%, 20%, 40%, ये है, ये क्या है, सबसे पहले आप ये देखोगे ये हॉरिजॉन्टल है, ये बार है, राइट। अब ये बार है लेकिन ये हो क्या रहा है, ये स्टैकिंग है, राइट। तो ये स्टैक बार हो गया, लेकिन ये परसेंटेज भी है साथ में, ये परसेंटेज भी है साथ में, तो ये हो गया हमारा 100% स्टैक परसेंटेज मतलब, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, अब आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। मुझे अगला जो बनाना है वो भी इसी के जैसा है, लेकिन वो कॉलम चार्ट है, स्टैक कॉलम। तो मैं ये भी कर सकता हूँ कि मैं इसकी कॉपी करूँ, कंट्रोल सी, और मैं यहाँ पे कंट्रोल वी कर दूँ और इसकी कॉपी बना लूँ, ठीक है। जैसे मैंने इसकी कॉपी बना ली, ठीक है, मेरा टाइम बच गया। अब मैं सिंपल ये करूँगा, क्योंकि फील्ड्स तो वही है, वही डेटा यूज़ हो रहा है, और ये सारे एक ही फैमिली के हैं, क्योंकि आप देखिए ना सबका Y axis, X axis, legend सब में आता है। नॉर्मली हर चार्ट में आपको आगे जाके नहीं मिलेगा, तो इसीलिए मैंने इसकी कॉपी बना के अब मैं ये कह सकता हूँ कि इसको इसमें चेंज कर दीजिए। पहले ये मैंने सिलेक्ट किया हुआ है, सिंपल। अगर फील्ड्स नहीं होंगी सेम तो ऑब्वियसली फिर आप नहीं करेंगे। ये देखिए अब उसने क्या किया, उसने स्टैकिंग की गाइस, स्टैकिंग की, तो ये तो स्टैक चार्ट है, लेकिन ये वर्टिकल चल रहा है, तो ये स्टैक कॉलम चार्ट है, लेकिन परसेंटेज आ रही है। तो परसेंटेज आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये 100% स्टैक कॉलम चार्ट है। इसमें और पुराने वाले ये जो आपने स्टैक दूसरे बनाए थे ये वाले, इनमें बेसिकली डिफरेंस ये है कि यहाँ पे नंबर शो होते हैं, ये परसेंटेज में शो करता है। जैसे आप देखो ये क्या बता रहा है आपको, 25% सेल हुई है, नंबर भी है 2130 और परसेंटेज भी है। वहां पे अगर आप जाएंगे तो वहां पे आपको परसेंटेज नहीं मिलेगा। समझाइए आपको बात। तो अगर यूजर कहता है कि मुझे परसेंटेज वाइज देखना है किसका कितना कंट्रीब्यूशन है, अब ये परसेंटेज कैसे आया अजय सर, ये भी समझा दो, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, राइट। तो देखिए मैं आपको सिंपल कैलकुलेटर से समझा देता हूँ। ये ईस्ट है, ठीक है। आप देखो ईस्ट फाइव परसेंट, फाइव पॉइंट नाइन सिक्स दिखा रहा है। ईस्ट में सेल कितनी हुई, 507, ठीक है, 507। तो देखिए उस पर्टिकुलर जोन टोटल पूरे प्रोडक्ट की जो मतलब जिसमें ईस्ट भी होगा, वेस्ट भी होगा, नॉर्थ भी होगा, सब कुछ होगा, ठीक है। तो मैं अभी क्या करूँगा, मैं एक अपनी अपनी आपको दिखाने के लिए एक अलग से एक जो है वो विजुअल बना रहा हूँ। आप इस बिल्कुल आप फोकस नहीं करेंगे, ये अभी हम नहीं करेंगे, लेकिन मुझे देखना है, इसीलिए मैं वो जो है वो देखने के लिए कि टोटल आइटम कितनी सेल हुई है वो देखना चाहता हूँ। तो ये मेरे को एक्चुअली टोटल आइटम दिखा रहा है टू सिक्स ट्रिपल नाइन, ठीक है। इसको आप भूल जाओ मैं क्या कर रहा हूँ, टू सिक्स ट्रिपल नाइन, ठीक है। तो टू सिक्स ट्रिपल नाइन मतलब टोटल हमारे आइटम सेल हुए हैं टू सिक्स ट्रिपल नाइन, ठीक है जी। और उस पर्टिकुलर जोन से आए थे 507, तो मैं इसको डिवाइड करता हूँ इससे, ठीक है। मेरे पास इसका परसेंटेज निकाल लेते हैं, ठीक है। आ, ये तो ये तो 1.9% आ गया, जबकि हमारा वहाँ पे नंबर 5% कुछ आ रहा था, राइट। तो ये हमारा ईस्ट था, राइट, और ये है टोटल। आप समझो अब बात को क्या हुआ है, देखो ध्यान से, ये पूरे टोटल प्रोसेस का सेल है, राइट। आपका ग्राफ कैसे, आपने आपने जो ग्राफ बनाया है वो एग्जैक्टली बनाया क्या है वो देखो पहले, वो किस कंटेक्स्ट में बनाया है। देखो ये है पूरा ईस्ट, ये ईस्ट के अंदर की सेल है, ठीक है ना। ईस्ट के अंदर की सेल कैटेगरी की, एक्सेसरी की, तो एक्सेसरी की सेल कहाँ गई और ईस्ट की सेल कहाँ गई? मैं तो टोटल देख रहा हूँ, टोटल तो मतलब ईस्ट नॉर्थ साउथ सारा हो गया, राइट। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, मैं सबसे पहले ये देखूंगा कि भाई पूरे ईस्ट जोन की सेल क्या है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे जोन डाल देता हूँ। अगेन आपने इसमें नहीं जाना है अभी, ठीक है, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए, बिकॉज इसे एक्सेल में लेंगे तो फिर बड़ा मुश्किल है, वहाँ पे फिर टाइम लगेगा। देखिए ईस्ट से टोटल सेल आई है 8501, इसका मतलब ये हुआ कि this plus this plus this plus this plus this, ये सारा 8501 होगा, ईस्ट है क्योंकि। तो 8501 मैं यूज करूंगा, ना कि 26,000, बिकॉज वो तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सारा यूज हो गया। आपको ये भी देखना है ना कि आपका ग्राफ कैसे बना है, ठीक है। सो, uh, क्या नंबर था हमारा, Eight five zero one, eight five zero one. Answer क्या आ गया? सिक्स पॉइंट ज़ीरो। डेसिमल बढ़ा देते हैं, फाइव पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है, ठीक है, फाइव पॉइंट नाइन सिक्स। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको समझनी है, यहाँ पे आइए, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये फाइव पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है, क्योंकि अब ये जो फाइव ज़ीरो सेवन है, आप प्लीज़ इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये जो फाइव ज़ीरो सेवन है ये एक्चुअल में कैटेगरी एक्सेसरी है, ठीक है। अब देखो ना, मैं यहाँ पे कैटेगरी भी डालता हूँ, एक मिनट देखिए, मैं कहता हूँ कि हर जोन की कैटेगरी भी बताओ, ठीक है, एक, एक मिनट, ये देखिए ईस्ट के अंदर एक्सेसरी फाइव ज़ीरो सेवन है। ये क्या विजुअल है ये आपको फ्यूचर में बताऊंगा, मतलब कि एक्सेसरी जो मुझे सिंपल सी बात है, मतलब मैंने यहाँ पे टाइपिंग में गलती कर दी है ना, ये एक्चुअली एक्सेसरीज है। एक्सेसरी का टोटल सेल जो हुआ है फाइव ज़ीरो सेवन है और वो जो ईस्ट में एक्सेसरी आ रही है उसका सेल हुआ है एट फाइव ज़ीरो वन, ठीक है। आप देखिए, आप अगर मैं आपको एक बात बताता हूँ, अब जैसे सपोज आपको ये नहीं पता है तो फिर आपके लिए ये दिक्कत होगा कि आप इसको कैसे देखेंगे इस डेटा को, या तो आप एक्सेल में इसको कॉपी पेस्ट करेंगे या मे बी पावर क्वेरी में जाएंगे, है ना, क्योंकि देखो ना, अगर मुझे ये नंबर्स मैच करने हैं तो मैं यहाँ पे अगर फिल्टर लगा के बैठ गया तो मेरे लिए यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। मैं बोलूँ अच्छा ईस्ट में सबसे पहले मेरे को बताओ कि वो जो कैटेगरी है, जो भी हमने अभी यहाँ इस विजुअल में देखी है एक्सेसरी, ठीक है, कैटेगरी, मुझे कैटेगरी एक्सेसरी में ले जाके बताओ कि टोटल वहाँ पे जो सेल है वो कितनी सेल है। तो मैं यहाँ पे थोड़ी ये सब करूँगा, आप समझ रहे हो, बिकॉज यहाँ पे वो इक्वल्स टू तो है नहीं कि सम लगा दिया एक्सेल की तरह, राइट। तो अब यहाँ से मुझे कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। इसीलिए मैं आपको ये बता रहा था कि हमें वो जो अभी मैंने विजुअल यूज़ किया है वो टेबल विजुअल है, ये मैं आपको फ्यूचर में बताऊंगा, बट अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि हम ये जो कैलकुलेशन है इस पर कैसे आए, ठीक है। वैसे तो ये ग्राफ दे ही रहा है ना, अब यहाँ पे आप देखो ये टोटल एनिमल्स की सेल हमें टू वन थ्री ज़ीरो दे रहा है, आप यहाँ देख भी सकते हो, देखिए एनिमल्स ईस्ट के अंदर देखना है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। एनिमल्स की सेल है टू वन थ्री ज़ीरो, टोटल ईस्ट की तो आपको पता ही है, तो टू वन थ्री ज़ीरो पे अगर मैं गया, लेट्स से एनिमल्स है टू वन थ्री ज़ीरो, ठीक है, तो two one three three zero divided by total east sale, ये हो गया पच्चीस परसेंट। तो पच्चीस परसेंट के लिए अगर हम यहाँ पे जाएंगे तो पच्चीस परसेंट ही होना चाहिए, ये देखिए पच्चीस परसेंट। अब आपको समझ आ गया, ठीक है। ये विजुअल ऐसे ही रहेगा जब आप ये फाइल डाउनलोड करेंगे, लेकिन आप इसमें अपना अभी दिमाग नहीं लगाएंगे, मतलब आप लगा सकते हैं बट अभी हम इसको कवर करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि कोई अगर आपकी टीम ये कहती है कि हमें परसेंटेज वाइज देखना है कंट्रीब्यूशन, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, परसेंटेज में हमें ज़्यादा चीज़ें समझ आती हैं, ठीक है ना। यहाँ पे परसेंटेज नहीं है, यहाँ पे हालांकि साइज़ से पता लग रहा है, जिसका जितना बड़ा यहाँ पे जो ये एरिया होगा, है ना, जितना बड़ा कलर का एरिया होगा, मतलब वो उतना बढ़िया चल रहा है।
इसका उल्टा भी हो सकता है, अगर आप लॉस दिखा रहे हो तो मतलब फिर जितना कम उतना बढ़िया। ये तो खैर गाइस कॉमन सेंस है, है ना। तो इस तरीके से ये हमारा आज फर्स्ट लेक्चर में हमने कवर किया है। देखिए विजुअल्स तो कोई भी ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके बना लेता है, बट मेरी कोशिश ये थी कि गहराई में जाके आपको चीज़ों को इस तरह से समझाया जाए कि आपको समझ आए कि एक्चुअल में वो स्टोरी किस तरह से दिखाते हैं, ठीक है। अभी हम जो अगले लेक्चर में काम करेंगे तो हमने खड़े खड़े देखिए ये सारे के सारे विजुअल्स कर लिए, ठीक है। पावर क्वेरी से ये भी देख लिया कि कैसे पावर बीआई से इंपोर्ट डेटा करना है, फिर पावर क्वेरी का विंडो भी देख लिया, पावर क्वेरी का यूज़ कहाँ करना है वो भी देखेंगे आने वाले टाइम में, टेक्स्ट बॉक्स बनाना भी सीख लिया, ठीक है। इन इन सभी छः विजुअल्स में आ, क्या डिफरेंस है ये भी आपको पता लग गया, कैसे इसको याद रखना है ये भी बहुत ईजी मैंने बता दिया। ये हॉरिजॉन्टल बार है, ये कॉलम है, उसके बाद क्या वो स्टैक है तो स्टैक लगा दीजिए, स्टैक नहीं है तो क्लस्टर लगा दीजिए। स्टैक में परसेंटेज भी आ सकती है, विदाउट परसेंटेज भी, तो हंड्रेड परसेंट स्टैक लग जाएगा, बस ये डिफरेंस है, ठीक है। तो आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, आपका एक एक कमेंट जोश भर देता है और इंस्पायर करता है कि आपके साथ और ऐसी चीज़ें शेयर करें। ऐसी तमाम हमारे data analytics के थर्टीन कोर्सेज चल रहे हैं, सबके playlist में make a career in data analytics लगा हुआ है और पीछे उसका टाइटल है जो भी सब्जेक्ट है, जैसे पावर बीआई हो गया, डैक्स हो गया, Webscraping हो गया, Excel VBA हो गया, एडवांस एक्सेल हो गया, मतलब तमाम चीज़ें, पाइथन, ठीक है। तो ये playlist आप देख सकते हैं और सीक्वेंस में है, सीक्वेंस में देखिए, एंजॉय कीजिए। लंबी हमारी जर्नी है ये बहुत, लेकिन लंबा जर्नी हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, टाइम ज़्यादा लग जाए, लेकिन हम चाहेंगे कि जर्नी शानदार बने, आपके फंडामेंटल्स बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाए। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।